क्या कई बार नोट्स बनाते हुए आपके साथ ऐसा होता है कि जो भी आप आगे वाले पेज पे देखते हैं उसका पूरा इंप्रेशन पीछे आ जाता है, तो जिसकी वजह से आप इस पीछे वाले पेज को भी अच्छे से यूज़ नहीं कर पाते। तो गाइस इस चीज़ को कहते हैं Ink- Bleed. इसमें आपकी जो इंक है वो पेपर के अंदर एब्जॉर्ब होकर पीछे वाले पेज पे दिखने लगती है। तो इसको सॉल्व करने के तीन सिंपल से सोल्यूशन है। पहला सोल्यूशन ये कि आप अपने पॉइंट साइज रिड्यूस कर लें। अगर आप वन या पॉइंट सेवन एम एम का पेन यूज़ करते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव एम एम का पेन। इससे कम इंक आपके पेपर पे आएगी एंड जो ब्लीड का खतरा है वो भी कम हो जाएगा। सेकंड सोल्यूशन है वाटर बेस्ड इंक कम यूज़ करें। जैसे हमारे फाउंटेन पेन्स होते हैं या हमारे रोलर बॉल्स होते हैं, उनमें वाटर बेस्ड इंक यूज़ होती है जो काफ़ी ईजिली एब्जॉर्ब हो जाती है। आप यूज़ कर सकते हैं बॉल पेन्स, जहाँ पे आपको विस्कस इंक देखने को मिलती है जो इतने ईजिली सी पे नहीं होगी। Third and the best solution is आप एक हायर जीएसएम का पेपर यूज़ कर सकते हैं जिसमें आपकी पेपर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी होगी, तो आपकी जो इंक है वो ऑटोमेटिकली ब्लीड नहीं होगी एंड आप अपने मन चाहे पेन यूज़ कर पाएंगे। एंड ऐसी और इंपॉर्टेंट टिप्स जानने के लिए अभी सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें।